Hello दोस्तों दोस्तों मैंने अभी अभी zee5 पर luv ki arrange marriage नाम की नई फिल्म देखकर कंप्लीट की है। दो घंटे की मूवी की लेंथ है एंड क्या ही कहूँ कि मैंने क्या देखा। मतलब इस तरह की फिल्म मालूम था कि zee5 पर रिलीज़ होने वाली है, एक घटिया फिल्म होगी, लेकिन ये नहीं मालूम था कि इतनी घटिया मूवी होगी। मैंने मूवी का जो ट्रेलर था वो नहीं देखा था एंड अभी अभी मैंने मूवी देखी है, ख़त्म की है एंड ये एक कचरे का ढेर है, विशुद्ध चूतियापा है, उसके अलावा यहाँ पर कुछ भी नहीं है। एंड आपको पहले ही बता दूँ इस मूवी में कहानी के नाम पर कुछ भी नहीं है, कचरे का ढेर है। तो इस वीडियो में मैं तमाम स्पॉइलर देने वाला हूं, क्योंकि अगर मूवी के बारे में बताना है कि कितनी गंदी कितनी घटिया है तो कहानी बतानी पड़ेगी एंड वो मुझे लगता है कि ज़रूरी है। एंड आपको रिकमेंडेशन मैं पहले ही दे दूं कि मूवी मत देखना, दो घंटे जो आपके कीमती हैं वो इतने वेस्ट होंगे कि उसके बाद आपके दिमाग का जो दही होगा उसका तो क्या ही कहना। मतलब दो घंटे वेस्ट करना है और दिमाग का दही करवाना है तो मेरा वीडियो छोड़ दो, स्पॉइलर से आप लोग बच जाओगे एंड जाकर मूवी देख लो। उसके बाद आकर वीडियो देख लेना तो आप लोगों को लगेगा कि मैंने जो कहा था सही कहा था। तो कहानी यहाँ पर यूँ है कि अन्नू कपूर का कैरेक्टर है प्रेम जिसका नाम है एंड उसका बेटा है सनी सिंह जिसको जिसका नाम है लव। तो यहाँ पर चीज़ें यूँ होती हैं कि पहले एक चीज़ और बता दूँ, अन्नू कपूर यहाँ पर डुअल रोल में है, मतलब वो आ, उनकी बहन के किरदार में भी वो खुद ही हैं। अन्नू कपूर की जो बहन है प्रेमा, उसके किरदार में भी अन्नू कपूर ही हैं। एंड ये बहुत ज़्यादा तो नहीं हुआ, लेकिन मैं देखकर चौंक गया एक बार कि अन्नू कपूर इस एज में एक लड़की के किरदार को करने के लिए तैयार कैसे हो गए, मतलब एक फीमेल किरदार को करने के लिए वो तैयार कैसे हो गए। एंड उसके बाद चीज़ें यूँ होती हैं कि अन्नू कपूर उनकी जो बहन है मतलब प्रेम प्रेमा एंड, एंड उनका जो भतीजा है उसका नाम है लव, सनी सिंह ने जिसको प्ले किया है, वो लोग पहुंचते हैं रिश्ता लेकर अपने भतीजे अपने बेटे का ईश, इशिका के पास जिसका नाम है अवनीत कौर। उसके घर पहुंचते हैं, अवनीत कौर मना कर देती है शादी करने के लिए। एंड उसके बाद भोपाल में ये लोग पहुंचते हैं तो वहाँ पर दंगे होना शुरू हो जाते हैं। एंड उसके बाद ये लोग ना चाहते हुए भी उसी घर में रहने लग जाते हैं कुछ दिनों के मेहमान बनकर, क्योंकि भोपाल में दंगे हो रहे हैं, कर्फ्यू लगा हुआ है, तो इन लोगों के पास कोई ऑप्शन नहीं है। फ्लाइट वगैरह ट्रेन वगैरह सब कुछ रद्द हो गई हैं, कैंसिल हो गई हैं, घर में रहते हैं। एंड जो लड़की शादी करने के लिए तैयार नहीं थी, अवनीत कौर जो शादी करने के लिए तैयार नहीं थी सनी सिंह के साथ, वो शादी करने के लिए तैयार हो जाती, दोनों की हाँ दोनों की हो जाती है, शुरू हो जाता है दोनों का अफेयर। एंड उसके बाद एक ट्विस्ट आता है कहानी में एंड वो ट्विस्ट ये था कि जो लड़की की जो माँ है और लड़के के जो पिता है, मतलब जो लोग अपने बच्चों की शादी करना चाहते थे, उन दोनों की सेटिंग हो गई है। मतलब टेक्निकली जो कपल था, जो प्यार में था, वो technically step brother and sister हो गई हैं सनी सिंह और अवनीत कौर, क्योंकि उनके माँ बाप की निकल पड़ी है। तो भाई जाहिर सी बात है दोनों कपल, जो कपल था वो अब स्टेप ब्रदर एंड सिस्टर हो गए। एक बार को मेरे दिमाग में थॉट आया कि ये हॉलीवुड फिल्म है या पॉन है जहाँ पर कोई भी कुछ भी कर रहा है, कहीं से भी कुछ भी यहाँ पर हो जा रहा है। एंड उसके बाद यहाँ पर बस चलती जा रही मूवी। इस मूवी में बिल्कुल भी फील नहीं है, बिल्कुल भी इमोशन नहीं है, बिल्कुल भी डेप्थ नहीं है, सोल नहीं है, फील नहीं है, कुछ भी नहीं है। स्क्रीन प्ले तो इतना गंदा है कि क्या ही कहना। उसके बाद डायरेक्शन का तो भाई मतलब ऑफ कर देना चाहिए डायरेक्टर साहब को कि उन्होंने क्या डायरेक्शन किया है। मतलब सबसे गंदी फिल्मों का अगर ऑस्कर मिलना चाहिए तो इसी मूवी के डायरेक्टर साहब को मिलना चाहिए जिन्होंने इस मूवी को डायरेक्ट किया है। उसके बाद यहाँ पर जो कलर ग्रेडिंग है, जो मूवी की जो डायलॉग है, जो डायलॉग डिलीवरी है, जो साउंड डिजाइनिंग है, जो एक्शन है, जो वीएफएक्स है, बहुत ज़्यादा गंदा है। उतना ही गंदा मूवी के गाने हैं, तीन, तीन चार गाने सुनने को जो मिलते हैं इतने ज़्यादा वाहियात थे कि क्या ही कहना। मतलब एंड सनी सिंह को देखकर लगता ही नहीं है कि ये कोई एक्टर है। सेम फेस एक्सप्रेशन, बहुत बुरा तो लुक है उनका। I am sorry मैं कह रहा हूँ, एंड मैं कोई मतलब ये देख कर लगता है कि यार क्या लुक है बंदे का, जो लीड एक्टर है उसका लुक अच्छा नहीं है। एंड उसके बाद यहाँ पर आगे चलकर मूवी में एक सीन और आता है। एक चीज़ और बता दूं, यहाँ पर एक चोर भी है। ये लोग जो इस घर में रह रहे हैं वहाँ पर एक चोर भी घुस आता है एंड कोई भी ये पूछने की जहमत नहीं उठाता, अच्छा ये बंदा कौन है, मतलब इसके बारे में आपने बताया नहीं। कैजुअली पूछ सकते हैं ना तो ना तो होस्ट का कोई रिश्तेदार है ना गेस्ट का कोई रिश्तेदार है, लेकिन घर में रह रहा है एंड ना होस्ट पूछ रहा है कि तुम कौन हो, ना गेस्ट पूछ रहा है कि तुम कौन हो, कोई पूछ ही नहीं रहा है, बस वो घर में घूम रहा है एंड वो चोर है। कैजुअली पूछ सकते थे कि भाई साहब आपने इनके बारे में नहीं बताया ये कौन है, या वो पूछ सकते थे कि भाई साहब ये आपके साथ आए ये कौन है, आपने इनके बारे में तो कुछ भी नहीं बताया, ऐसे पूछ सकते थे, लेकिन कोई नहीं पूछता एंड किसी को मतलब ही नहीं है। एंड उसके बाद आगे चलकर एक सीन और आता है जब वो जो पिता और जो जो उसकी माँ थी, ये जो कप, जो जो बच्चे थे उनकी जो माता पिता थे जो शादी करने वाले थे, सुप्रिया पाठक और अन्नू कपूर, उनकी शादी होने ही वाली थी। तब तक यहाँ पर हम क्या देखते हैं कि अवनीत कौर का जो कैरेक्टर है उसके पिताजी जाकिर हुसैन लौट कर आ जाते हैं पच्चीस छब्बीस साल के बाद। एंड वो क्या रखते हैं शर्त यहाँ पर सनी सिंह के सामने कि पंद्रह लाख रुपए दो एंड राजपाल यादव का जो कैरेक्टर वो मेरी बीवी से एंड तुम सनी सिंह तुम मेरी बेटी से शादी कर लेना एंड मुझे पंद्रह लाख रुपए दो, मैं अपने रास्ते। कैसा बाप था, मतलब ऐसे बाप पर थूक देना चाहिए, मार देना चाहिए। क्या ही कहूँ कि मैं क्या देख रहा था। एंड मैं मतलब ये सोच रहा था, अपना फ़र्क खुजा रहा था कि कौन ऐसा डायरेक्टर है, कौन ऐसा राइटर है जिसने ये कारनामा लिखा है। मतलब मैं एक बार मिलकर पर्सनली मिलकर उसको मुंह पर गाली देना चाहता हूँ कि ये तूने क्या बनाया है, तुमने क्या लिखा है, तुमने क्या डायरेक्ट किया है, तुमने ये दो घंटे तक क्या बनाया है, मतलब सोच क्या रहे थे आपके पीछे के, इसके पीछे का आपका मोटिव क्या था, उद्देश्य क्या था, आपके दिमाग में आपके दिमाग में चल क्या रहा था कि हम क्या बनाने वाले हैं। एंड उसके बाद मतलब क्लाइमैक्स भी उतना ही ज़्यादा घटिया था इस मूवी का। एंड यहाँ पर मैं सीन देख रहा था शुरुआत में जब वो दंगे वगैरह होते हैं भोपाल में, जो कर्फ्यू लग जाता है, तो सीन यूँ था कि जब वो लोग उस लड़की के घर पहुँचते हैं शादी का रिश्ता लेकर, तो सीन यूँ था कि वो लोग इनोवा से पहुँचते हैं जो जिसका टैक्सी का परमिट था, पीले कलर की नंबर प्लेट थी, टैक्सी का परमिट था, मैं यूँ कहूँ कि कैब थी। इनोवा से पहुँचते हैं उसके घर पर एंड उसके बाद जाते टाइम वो लोग अल्टो से थे। अब ये अल्टो कहाँ से टपक पड़ी एंड वो अल्टो की जो कंडीशन थी उसके बाद छोड़ दो, दंगे हो रहे थे तो सनी सिंह का जो कैरेक्टर कैरेक्टर है वो वहाँ पर इस तरीके से गाड़ी चला रहा था जैसे कि मतलब अंधा हो गया हो। अगर आसपास कोई भीड़ है, मॉब है एंड वो इस तरीके से गाड़ी चला रहा है, ड्राइविंग कर रहा है, ये कौन सा तरीका है ड्राइविंग करने का, मतलब अंधे होकर चला रहे हो।
एक तो यही समझ में नहीं आया। एंड उसके बाद यहाँ पर एक सीन था जब मुझे थोड़ी हंसी आई वास्तव में। एंड यहाँ पर जाकिर हुसैन का कैरेक्टर आकर कहता है ये मैं क्या सुन रहा हूँ, तुम इस जादूगर से शादी कर रही हो, ऐसा लग रहा है ये अभी अपने पजामे में से कबूतर निकाल देगा। वहाँ पर मुझे थोड़ी हंसी आई। उसके अलावा तो भाई इस मूवी में मतलब कुछ भी नहीं है, कचरे का ढेर है, क्रैप है, चुतियापा है, अखंड विशुद्ध चुतियापा है। उसके अलावा इस फिल्म में कुछ भी नहीं है। एंड कहानी, किरदार, writing, direction, screen play, story telling, pacing क्या ही था, लेंथ क्या ही था, पूरी तरह से बकवास है। इस मूवी के लिए मैं ज़ीरो स्टार देना चाहूँगा। लेकिन हाँ, क्योंकि यहाँ पर कुछ सीनियर एक्टर्स देखने को मिलते हैं, जाकिर हुसैन हो, अन्नू कपूर हो, सुप्रिया पाठक हो या फिर राजपाल यादव हो, जिन्होंने अपनी अपनी एक्टिंग अच्छी की है। एंड वो जो बंदा था, जो चोर था, जिसका नाम यहाँ पर जुगनू बोला जाता है, उस बंदे ने भी अपनी एक्टिंग अच्छी की है। उसके अलावा यहाँ पर न तो अवनीत कौर, न सनी सिंह, कोई भी कुछ भी बिल्कुल भी इम्प्रेस नहीं कर पाता। तो जो सीनियर एक्टर्स हैं उनको ध्यान में रखते हुए इस पूरी मूवी के लिए ओवरऑल हाफ स्टार। बाकी तो मैं मतलब जैसा कि मैंने कहा मैं ज़ीरो देने वाला था इस मूवी के लिए। बाकी तो यार मैं क्या ही कहूँ कि मैंने अभी अभी क्या देखा, एक विशुद्ध चूतियापा है। बाकी आपकी मर्जी है देखना ना देखना। बाकी तो मैं, और हाँ एक चीज़ और है, ये मूवी लास्ट ईयर 2023 में मार्च से लेकर मई के बीच में शूट हो चुकी थी कम्प्लीटली, भोपाल में शूट हुई थी। तो ये है भाई, रेटिंग समझ ही गए होंगे आपकी मैं इस मूवी पर मेरा एक्सपीरियंस क्या रहा है। बाकी तो मतलब और क्या ही बोलूँ, बोलना चाहूँ तो दस मिनट बोल सकता हूँ, लेकिन कोई मतलब नहीं है। आपने मूवी देखी है, देख रही हैं, लिख के बताना आप लोगों का इस मूवी पर क्या ठीक है। एंड एक चीज़ और बता दूँ, ये जो दोनों कपल थे, जो लड़का और लड़की थे, इन दोनों के बीच में भी कोई डेप्थ नहीं है, कोई फील नहीं है, कोई इमोशन नहीं है, कोई वाइब नहीं है। दोनों की जो सेटिंग चल रही है उसमें कोई बात ही नहीं है। तो ये है, अपने टेक्स्ट जरूर लिख के बताना। बाकी लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करना चैनल को। वीडियो को and this is NiteshAnand signing off, thank you.